So hi guys, welcome back to our youtube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Nifty और banknifty के ऊपर। नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए मेरे क्या व्यूज रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और इस चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पे Nifty banknifty के ऊपर रेगुलर वीडियो अपलोड करती हूँ और डेली एनालिसिस वीडियो अपलोड करती हूँ और शेयर मार्केट के रिलेटेड सारी अपडेट, सारी न्यूज़ आपको मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएगी। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। और एक इंपॉर्टेंट बात वीडियो शुरू करने से पहले मुझे आपको बतानी है, अगर आप Nifty और banknifty के इंडेक्स के ऑप्शंस में ट्रेड करना चाहते हो और डेली मिनिमम अगर आप एक लॉट के अंदर भी ट्रेडिंग करते हो तो मिनिमम दो से तीन हजार तक का प्रॉफिट बनाना चाहते हो तो आप मेरा प्रीमियम टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी फीस सिर्फ और सिर्फ four thousand rupees per month है। और इस यूपीआई आईडी पे और इस क्यूआर कोड को स्कैन करके आप पैसे भेज सकते हो। अगर आपको कोई अदर पेमेंट ऑप्शन चाहिए जैसे कि नेट बैंकिंग, तो आप मुझे इस मेल आईडी पे मेल कर दो। और कोई भी आपकी क्वेरी होगी पेमेंट के रिगार्डिंग या फिर कोई अदर क्वेरीज होगी तो आप मुझे इस मेल आईडी पे मेल कर सकते हो। तो देखिए आपको प्रीमियम टेलीग्राम में क्या-क्या बेनिफिट्स मिलते हैं, एफ एन ओ कॉल्स मिलते हैं, Nifty banknifty के लिए तो मिलते ही है, साथ में स्टॉक्स के ऊपर भी मिलते हैं। यहाँ तक कि कौन से स्टॉक आपको आपके पोर्टफोलियो में ऐड करने चाहिए इसके बारे में भी जानकारी मिलती है। जो भी स्टॉक मैंने अब रिकमेंड किए हुए हैं आज उनकी प्राइस बहुत ही बढ़िया हो चुकी है। तो यहाँ पे ये एक बेनिफिट आपको मिलता है, fix stop loss and target दिया जाता है और लाइव मार्केट में आपको सपोर्ट मिलता है। तो ये सारे बेनिफिट्स आपको मिलते हैं, वो भी सिर्फ four thousand rupees per month में। तो आप देखिए, अगर आपको अच्छा लगे तो आप प्रीमियम टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। और यहाँ पे आपको मिनिमम तीन से चार Nifty banknifty के लिए कॉल तो मिलते ही है, साथ में आपको स्टॉक्स भी मिलते हैं और एफ एन ओ कॉल्स आपको स्टॉक्स के लिए भी मिल जाते हैं। तो ये जो सामने पब्लिक टेलीग्राम आईडी है जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको प्रोवाइड की हुई है, और यहाँ पे मैं आपको डेली एक डेमो कॉल देती हूँ तो आप देख सकते हो कल भी मैंने दिया था और आज भी मैंने एक डेमो कॉल आपको दिया था। अगर एक कॉल के अंदर आपको 40 से 50 पॉइंट का प्रॉफिट हो रहा है, और यहाँ पे मैं सिर्फ बाइंग प्राइस बताती हूँ, और जो मेन चैनल है प्रीमियम टेलीग्राम, वहाँ पे आपको स्टॉप लॉस एंड टारगेट मिलता है, डिटेल आपको जो नॉलेज है वहाँ पे मिल जाता है। तो यहाँ पे अगर आप देख सकते हो पब्लिक टेलीग्राम पे मैंने जो सारे डेमो कॉल प्रोवाइड किए हैं वो मिनिमम 40 से 50 पॉइंट का प्रॉफिट दे चुके हैं, और ऐसे आपको 3 से 4 कॉल मिलते हैं। तो सोचिएगा ज़रूर और ज्वाइन कर लीजिएगा। कुछ भी डाउट होगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मेल आईडी पे मैं आपका डाउट क्लियर कर दूंगी। और इस पब्लिक Telegram channel को फॉलो करना मत भूलिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैंने प्रोवाइड कर दी है। अभी चलते हैं Nifty के एनालिसिस के तरफ। तो Nifty की क्लोजिंग कहाँ पे आई है, तो 17,822 के पास Nifty आज बंद हुआ है। तो फाइनली जाके Nifty ने 700 और 800 के रेजिस्टेंस जोन के ऊपर की क्लोजिंग हमें दे दी है। तो देखिए 3 सेशन से Nifty हमें लगातार तेजी दिखा रहा है। और ज-, ये देखिए ये बॉटम तो बन चुका है 450 के तरफ। तो मैंने क्या कहा था आपसे, अगर Nifty 550 ब्रेक करता है तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट 450 का रहेगा, और अगर इससे नीचे जाता है तो ही डाउन साइड पॉसिबल है, और तो ही हम लोग कह सकते हैं बुलिश मोमेंटम जो है वो खत्म हो चुका है यहाँ से Nifty के अंदर। लेकिन Nifty ने 450 के सपोर्ट को रिस्पेक्ट किया और वहां से हमें एक रिकवरी देखने को मिली, और कल के सेशन में Nifty ने 550 के सपोर्ट को रिस्पेक्ट किया और 750 के तरफ हमें मूव देता हुआ दिखाई दिया। तो यहाँ पे इम्पोर्टेंट क्या था कि Nifty कभी से कब से हम लोग देख रहे हैं 650 750 इस रेंज में था, और इस रेंज से बाहर निकलना Nifty के लिए बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंट हो चुका था। तो अभी फाइनली जाके Nifty ने 850, 850 के तरफ हमें एक मूव दिया है। अभी भी वो लेवल होल्ड नहीं हुआ है, लेकिन 800 और 850 के जोन में Nifty पहुंच चुका है। और यहां से अगर Nifty जोन में भी टिक जाता है ना, तो यहां से 18,000 हम लोग जल्द ही Nifty के अंदर देख सकते हैं, जैसे कि मैंने आपसे कहा था। अभी देखिए Nifty के लिए इंपॉर्टेंट है कि क्लोजिंग बेसिस के ऊपर 760 का लेवल होल्ड रखे।
तभी एक अच्छा खासा अपमूव हम लोग देख सकते हैं Nifty के अंदर। तो 760 अगर फिर से ब्रेक कर लेता है Nifty तो यहाँ से Nifty हमें 500 और 550 की तरफ फिर से एक बारी जाता हुआ दिखाई दे सकता है। और कोई भी अभी देखिए इस मार्केट के अंदर पोजीशन कैरी मत कीजिएगा, जो भी है इंट्राडे में निपटा लीजिएगा। अगर आप नेक्स्ट डे के लिए वेट करोगे तो आपका बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो अभी अगर Nifty के लिए इम्पोर्टेंट लेवल देखें तो वो रहेगा 760 का लेवल। अगर Nifty इस सपोर्ट को ब्रेक करता है, 760 को ब्रेक करता है, तो यहाँ से Nifty सपोर्ट टू के तरफ चला जाएगा, जो कि रहेगा 650 के तरफ। तो ये डाउन साइड के लिए फिलहाल दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट के लेवल्स हैं Nifty 50 के लिए, और अपसाइड के लिए ये लेवल इंपॉर्टेंट है 850 का। अगर 850 के ऊपर Nifty एक बार टिक गया तो यहाँ से 900 920 के जोन में रेजिस्टेंस जोन जो नेक्स्ट है Nifty के लिए वो 900 और 920 का लेवल है। तो अगर 920 के तरफ Nifty पहुंच जाता है एक बार तो थोड़ा सा कंसोलिडेटिव होकर Nifty कुछ ना कुछ करके 18,000 तो पार कर ही लेगा। तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा, ये दो सपोर्ट और रेजिस्टेंस अपने दिमाग में फिट कर लीजिएगा। और अगर option sorry option chain data के ऊपर अगर हम लोग नजर डालें तो ऑप्शन चेन डेटा के ऊपर देखिए सबसे ज्यादा जो ओपन इंटरेस्ट है वो 18,000 के ऊपर है। और राइटिंग भी देखिए 25,000 की हमें 18,000 के ऊपर दिख रही है। तो यहाँ से जो व्यू है वो बुलिश है मार्केट के तरफ और चांसेस है Nifty के ज्यादा के ज्यादा से ज्यादा 80% चांसेस है 18,000 की तरफ जाने के। सामने अगर देखें पुट साइड में तो अच्छा खासा सपोर्ट जो है वो 17,600 के ऊपर बना हुआ है। और पुट राइटिंग की बात करें तो 800 के ऊपर सबसे ज्यादा पुट राइटिंग हमें देखने को मिल रही है, यानी कि 800 और 600 ये दो इंपॉर्टेंट बेस बन चुके हैं Nifty 50 के लिए। और अपसाइड के लिए यहाँ से जो नेक्स्ट लेवल दिख रहा है वो 18,000 का दिख रहा है, लेकिन बीच में 900 950 में एक रेजिस्टेंस Nifty को फेस हो सकता है, तो यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। अभी चलते हैं banknifty के तरफ। तो banknifty की क्लोजिंग कहाँ पे आई है? तो Nifty बैंक की जो क्लोजिंग आई है वो है 37,741 के पास। और Nifty बैंक उतना बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं दे रहा है।
इतने में तो Nifty बैंक को 38,000 के ऊपर तो जाना चाहिए। अगर Nifty बैंक अच्छा खासा परफॉर्म करता है तो Nifty को भी ये ऊपर लेके जाएगा। तो अभी Nifty बैंक ने डेली चार्ट के ऊपर फिलहाल एक बुलिश कैंडल फॉर्म की है और 37,500 के ऊपर की क्लोजिंग मिली है। तो यहाँ से Nifty बैंक के लिए इम्पोर्टेंट जो लेवल रहेगा वो रहेगा 37,500 का लेवल। अगर ये लेवल Nifty बैंक फिर से एक बारी ब्रेक करता है क्लोजिंग बेसिस के ऊपर तो यहाँ से फिर से गिरावट देखने को मिल सकती है, जो Nifty बैंक को 36,500 और 36,000 के तरफ भी लेके जाएगी। अभी अगर बात करें तो Nifty बैंक 1000 पॉइंट्स के रेंज में चल रहा है। 37,000 से लेके 38,000 के बीच में हमें ट्रेडिंग करता हुआ दिख रहा है, 1000 पॉइंट्स की रेंज में ट्रेडिंग करता हुआ दिख रहा है। यहाँ से ब्रेकआउट मिलना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या फिर ब्रेकडाउन। तो अगर Nifty बैंक 38,000 के ऊपर चला जाता है तो यहाँ से Nifty बैंक हमें अपने ऑल टाइम हाइस की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई देगा। अगर 38,000 पार नहीं कर पाता है या फिर 37,500 से नीचे फिसल जाता है तो यहाँ से Nifty बैंक हमें सपोर्ट लेता हुआ दिखाई देगा, जो कि 37,000 के पास Nifty बैंक के लिए इम्पोर्टेंट है। बीच में भी है 37,350 के पास, लेकिन अगर ये सपोर्ट भी Nifty बैंक ब्रेक करता है तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट 37,000 की तरफ है। तो अगर यहाँ से Nifty बैंक के लिए मुश्किल हो जाता है 38,000 पार करना तो 38,000 या फिर 37,850 के तरफ से हमें गिरावट जो है वो देखने को मिलेगी। अभी क्या है, देखिए banknifty एक बार कोशिश तो करेगा कि गैप अप ओपन करके वहां से सस्टेन करने के लिए ट्राई करेगा। तो नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में या फिर उसके बाद में Nifty ट्राई, Nifty बैंक जो है वो गैप अप ओपनिंग के लिए ट्राई करेगा 38,000 या फिर 38,000 के ऊपर के लिए, क्योंकि अभी अगर हमने देखा है तो Nifty बैंक ने गैप अप ओपनिंग करके ही अपसाइड के लेवल्स पार किए हैं। अगर दिन की बात करें तो फ्लैट ओपनिंग करके Nifty बैंक उतना बढ़िया नहीं चढ़ता है, थोड़ी सी गिरावट दिखाने के बाद सपोर्ट के यहाँ से हमें एक बाउंस बैक देखने को मिला है Nifty बैंक के अंदर, तो वही कंटिन्यू रह सकता है पैटर्न। तो अभी Nifty बैंक के लिए दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, 37,350, 37,500 और एक आप ऐड कर लीजिएगा 37,000 का, ताकि अगर ये दोनों सपोर्ट ब्रेक होते हैं तो नेक्स्ट सपोर्ट की तरफ Nifty बैंक रिकवरी हमें एक दिखा सके। अपसाइड की अगर मैं बात करूं तो अपसाइड के लिए जो फर्स्ट रेजिस्टेंस है Nifty बैंक के लिए वो है 37,800 का लेवल। अगर 37,800 Nifty बैंक ने पार कर लिया, इसके ऊपर सस्टेन कर लिया या फिर गैप अप ओपनिंग करके एट फिफ्टी एट, एट हंड्रेड के ऊपर गैप अप होता है तो यहाँ से Nifty बैंक के लिए फर्स्ट टारगेट रहेगा 38,000 का लेवल। अगर 38,000 के रेजिस्टेंस को पार कर लिया Nifty बैंक ने तो यहाँ से इस एक्सपायरी के अंदर हम लोग Nifty बैंक को 38,200 और 400 के रेंज में बढ़ते हुए देख सकते हैं। फिर new all time highs form करते हुए Nifty बैंक को हम देख सकते हैं। तो ये Nifty बैंक के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स हैं। तो अभी अगर ऑप्शन चेन डेटा के ऊपर एक बार हम लोग नजर डालें तो देखिए सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट जो अपसाइड के लिए दिख रहा है हमें वो है 38,000 के ऊपर। वही कॉल राइटिंग सबसे ज्यादा हुई है 37,800 के ऊपर और अपसाइड के लिए भी हमें कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग दिख रही है 39,000 के ऊपर। तो ये एक अच्छी बात रहेगी, यहाँ से Nifty बैंक 38,000 के ऊपर सस्टेन करने के लिए ट्राई कर सकता है या फिर गैप अप ओपनिंग करके इसके ऊपर जाने के लिए ट्राई कर सकता है। वही पुट साइड में देखें तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ है वो 37,500 के ऊपर बना हुआ है। पुट राइटिंग भी हमें सबसे ज्यादा वहीं पे दिख रही है। तो मैंने ये सपोर्ट तो आपको पहले ही बोल दिया था चार्ट के ऊपर से 37,500 ब्रेक होता है तो 37,000 के सपोर्ट की तरफ Nifty बैंक हमें बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स हैं Nifty बैंक के लिए और Nifty के लिए। तो जो भी लेवल्स बताए हैं अपने चार्ट के ऊपर मार्क कीजिएगा, आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। तो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक जरूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूजफुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.